ठंडियों का महीना किसानों के लिए कुछ हद तक उन किसानों के लिए जो सब्ज़ी लगाते हैं, लेकिन ठंडियों के महीने में सब्जियों का रेट सबसे कम रहता है। लेकिन उसी के तौर पर किसानों को ध्यान रख के खेती करना है, जो जनवरी फरवरी में रोपाई की जाएगी, उन सब्जियों का रेट है वो सबसे महँगी रहने वाली है। जो गर्मियों के महीने में सब्ज़ी लगाई जाती है, अगर किसान भाई सही ढंग से और सही पूर्वक अगर खेती करते हैं तो जो नुकसान लगता है ठंडियों के महीने में वो भरपाई हो जाता है गर्मियों के महीने में जो सब्ज़ी की खेती करते हैं। दोस्तों, मई जून के महीने में यहाँ तक कि अगर चार महीने गर्मी होती है तो लगभग सबसे हाई रेट रहता है सब्जियों का। लेकिन उसमें आपको कौन सी खेती करनी है, इस विषय में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन घंटे को दबा लें ताकि हर एक खेती से रिलेटेड उन तक जानकारियाँ पहुँचती रहे। तो किसान भाइयों, आपको गर, गर्मी के महीने में कौन सी सब्ज़ी आप लगाएँ ताकि आपको अच्छा रेट मिल जाए और आपको नुकसान भी ना लगे। वो कौन सी सब्ज़ी है, वीडियो में पूरी वीडियो आप देखें तभी आपके समझ में आएगा कि आप कौन सी खेती करें गर्मियों के सीज़न में तो आपको अच्छा रेट मिल जाएगा। दोस्तों, एक डेढ़ महीने के पहले हमारी जो किसान की हालत थी, जो किसान भाई गोभी लगाए थे, मैं पहले वीडियो में बताया था कि इस वर्ष आप गोभी थोड़ा कम लगाइए, लेकिन किसान भाई बहुत सारी गोभी लगा दिए, इसलिए उनका जो गोभी का है वो लगभग दो रुपये किलो, तीन रुपये किलो यही मंडी रेट देखने को मिला है। लेकिन इस तरह का आपको खेती नहीं करना है। हमारे साथ बने रहें, मैं आपको सही जानकारी देता हूँ कि किस टाइम पर कौन सी सब्ज़ी लगाएँ आपको अच्छा रेट मिल जाएगा। अभी भी ऐसी सब्जियाँ हैं जो पाँच रुपये किलो या दस रुपये किलो ही आपको रेट दे करके जाती है, लेकिन आप फरवरी या जनवरी लगते लगते आप अगर ये फसल रोपाई कर रहे हो दोस्तों तो तीस चालीस रुपये किलो आपको मंडी रेट आसानी से मिल जाएगा। वो कौन सी फसल आपको लगाना है तो आपको दोस्तों टमाटर की खेती करनी है। टमाटर की खेती अभी आपने नर्सरी नहीं लगाई है तो आप दिसंबर माह में नर्सरी लगा करके और अपने खेतों में जनवरी या फरवरी में आप रोपाई कर सकते हैं, जैसा आपको टाइम मिले। दोस्तों, टमाटर की नर्सरी तैयार होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लगभग तीस या पैंतीस दिन के अंदर ही तैयार हो जाएगी आपकी टमाटर की नर्सरी। तो इस तरह का आप अगर खेती करते हैं, अगर आप जनवरी या फरवरी में दोस्तों अगर आप टमाटर लगाते हैं अपने खेतों में तो तीस चालीस रुपए किलो आपको मंडी रेट आसानी से मिल सकते हैं। टमाटर लगाते समय आपको कौन सी सावधानियां रखनी है ताकि आपका पौधा सूखे ना, ना ही फल में कोई कमी आए और आपका फल जो है वो बहुत ही सुंदर निकले। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि आपको सही वैरायटी का चयन करना है। तो कौन सी वैरायटी है मैं आपको बता दूं, आप सिजेंटा कंपनी की साहू लगा सकते हैं। ये सबसे अच्छा बेहतरीन वैरायटी होता है। इसका जो टमाटर का आकार है बहुत ही अच्छा रहता है और अगर ये आप वैरायटी अपने खेतों में चयन करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। और मैं बता दूं कि आपको कौन सी सावधानी रखना है, तो आप कभी भी टमाटर लगाएं दोस्तों, या गर्मियों के महीने में या ठंडियों के महीने में, तो आप बेड बेस से लगाएं दोस्तों। बेड बेस से क्या होता है कि आपका जो टमाटर का फल रहेगा वो खेतों में नहीं झुका, फल ख़राब नहीं होगा।
आपका रहेगा।
समय समय पर आपको दवाई छिड़काव कर देना है ताकि आपका जो फल है उसमें कीड़े न लगने पाएँ दोस्तों। देखिए, अगर आप जनवरी फरवरी में अगर आप टमाटर लगा रहे हैं दोस्तों तो आपको कीड़े के नियंत्रण ज़रूर रखना है। तो इससे आप अगर कीड़े आपके पौधों में लग रहे हैं दोस्तों तो आप राकेट का छिड़काव कर देना है दोस्तों। इससे क्या होगा कि आपके फलों में कीड़े नहीं लगेंगे। और हाँ, आपको जब आपका डेढ़ फुट का पौधा हो जाए तो दोस्तों एक पौधे के करीब में आपको एक डंडा लगा देना है। डंडे के सहारे आपको पौधों को रोक देना है। इससे क्या होगा, जब भी आपके पौधों में तीन चार किलो टमाटर लगे रहेंगे तो आपका पौधा नीचे नहीं गिरेगा और टहनियों के सहारे आपका पौधा रुका रहेगा। मैं बात कर लूँ कि आपको बेड की दूरी कितनी रखनी है, तो आपको तीन चार फुट पर आपको बेड बना लेना है। और इसके बाद में दोस्तों अगर आप रोपाई करें तो उसका दूरी आपका कितना रहना है, तो आप लगभग तीन फुट या चार फुट पर आप पेड़ों की रोपाई करें। इससे क्या होगा, जब जगह रहेगा दोस्तों तो आपका पौधा ग्रोथ करेगा और बहुत सारे टमाटर उसमें लगेंगे। हाँ, और एक समस्या आएगी दोस्तों कि अगर आपका फल फूल नहीं लग रहा है तो आपको इसके निवारण के लिए क्या करना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको बिंचो बिन ला करके और स्प्रे कर देना है। अगर जब आप स्प्रे करोगे तो जो फल फूल है दोस्तों वो आसानी से उसमें रुकने लगेंगे और झड़ने की संभावना नहीं रहेगी। ठीक है दोस्तों, जब आपका पौधा सूखने की हालत में हो जाता है तो आपको पहले ही सावधानी कर देनी है कि आपका जो पौधा बड़ा हो वो सूखे नहीं। तो आपको खेत की तैयारी करते समय उसमें जो उर्वरक मैं बता रहा हूँ आप उसमें अगर लगा दोगे उतना तो आपका पौधा नहीं सूखेगा। खेतों की तैयारी करते समय आप पोटास की मात्रा ज़रूर मिलाएं दोस्तों, और डीएपी आपको हर हाल में छोड़ना है, क्योंकि जब पहले से आपका खेत वजन होगा तो जो पौधा है वो जल्दी ग्रोथ कर जाएगा दोस्तों। इसलिए आप सब और इसके बाद में आप, आप उसमें थ्योराडान का प्रयोग करके और अपनी खेतों में अच्छे तरीके से बुआई करके और आप खेत को जुताई करवा करके तभी आप पौधों की रोपाई करें दोस्तों। और आपको ध्यान रखना है कि आपको समय समय पर पानी देना है, ना ज़्यादा देना है ना कम देना है। इससे आपके पौधों को नुकसान नहीं पहुंचेगा। अगर समस्या आ रही है आपको टमाटर की खेती करने में, तो आप मुझे कमेंट के द्वारा आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस जानकारी दे दूंगा और आपको समझा दूंगा कि अगर आपके पौधों में कोई रोग लग रहा है तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करें, मैं रिप्लाई के माध्यम से आपको दवा बताऊंगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। धन्यवाद।